राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Fertilizer ExperT में। ना आज हम बात करेंगे फंगिसाइड के बारे में, ना बात करेंगे आज हम कीटनाशक के बारे में। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही शानदार माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के बारे में जिसका नाम है बोरोन। कि बोरोन आखिरकार है क्या, ये कितने प्रकार का आता है, कितनी इसकी डोज होती है, क्या इसके फ़ायदे होते हैं, क्या इसके नुकसान होते हैं, सब कुछ बड़े आसानी के साथ, बड़ी बारीकी के साथ आज मैं आपको बताने वाला हूं कि बोरोन का आखिरकार हमारी फसलों पे क्या महत्व है। क्या हमें अपनी फसलों के अंदर बोरोन डालना भी चाहिए या इसके ना डालने ना डालने से हमारी फसल पे कोई असर नहीं पड़ता। तो सब कुछ बड़ी बारीकी के साथ आपको बताना बताना चाहूँगा मैं। और आप यदि इस वीडियो को पूरा अंत तक अच्छी तरीके से देखते हैं, अच्छी तरीके से समझते हैं, तो आप भी आश्चर्यचकित रह जाएंगे कि बोरोन का हमारी फसलों के अंदर कितना बड़ा महत्व देखा गया है। क्योंकि आप अपने खेत को देख के, अपनी फसल को देख के बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि आपकी फसल के अंदर बोरोन की कमी आखिरकार है भी या नहीं। और इस वीडियो को यदि आप देख लेते हैं तो आप अपने खेत में एक बार घूमकर पता लगा लेंगे कि खेत के अंदर बोरोन की कमी है या फिर नहीं है। तो बात करते हैं बोरोन की। बोरोन किसान भाइयों एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की जो आवश्यकता हमारी फसलों को पड़ती है, हमारी खेती को पड़ती है, बहुत कम मात्रा में इसकी आवश्यकता पड़ती है। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स के अंदर सबसे ज़्यादा जो आवश्यकता फसलों को पड़ती है, हमारी खेती को पड़ती है, वो बोरोन की ही पड़ती है। बाकी जो हमारे और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनकी आवश्यकता इतनी ज़्यादा फसल को नहीं पड़ती जितनी बोरोन की पड़ती है। इसका जो कार्य होता है, जो हमारी फसल की वेजिटेटिव ग्रोथ होती है, रिप्रोडक्टिव ग्रोथ होती है, उस ग्रोथ के लिए सबसे ज़्यादा जो आवश्यकता पड़ती है वो किसान भाइयों बोरोन खाद की ही पड़ती है, बोरोन तत्व की ही पड़ती है। तो इसका उपयोग आपको अपनी फसल के अंदर कर लेना चाहिए। यदि अभी तक आपने अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास वाले बेल आइकन को भी दबा लें। बात करते हैं इससे हमें पता कैसे चलता है कि हमारी फसल के अंदर बोरोन की कमी है या फिर नहीं है। तो किसान भाइयों, हमारी जो पत्तियां होती हैं फसलों की, पत्तियां छोटी होनी शुरू हो जाती हैं, पत्तियां पीली और धीरे धीरे सिकड़नी चालू हो जाएंगी। फल और फूलों का जो साइज होता है वो किसान भाइयों धीरे धीरे बिगड़ना चालू हो जाता है। कुछ फल छोटे और कुछ फल बड़े होने शुरू हो जाते हैं। फल और फलों का जो आकार होता है वो बिल्कुल बेकार हो जाता है। आप फलों को देख करके ऐसा लगेगा कि फल की जो दुर्दशा है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। फूल और फलों की जो संख्या होती है पौधे पर कम हो जाती है, यानी कि फूल और फल झड़ने भी शुरू हो जाते हैं। बहुत कम मात्रा में फूल आते हैं, बहुत कम मात्रा में ही फूलों की व्यवस्था आपके पत्ते के ऊपर, मतलब फसल के ऊपर हो पाती है। अंदर से फूल और फल जो होंगे वो किसान भाइयों खोखले शुरू हो जाएंगे। मान लीजिए आपने किसी भी फसल की चयन किया हुआ है, कोई फल लगाए हुए हैं, कोई खेती आपने सब्जी की की हुई है, तो अंदर से जो आपकी फसल होगी, आपकी जो सब्जी होगी, आपके जो फल होंगे वो खोखले बनने शुरू हो जाएंगे। तो ये जो कमी होती है ये किसान भैया बोरोन की कमी होती है। आलू की फसल के अंदर भी आपको ये देखने को मिल जाएगा कि आलू अंदर से खोखला आपको मिलेगा। जो हमारी गोभी की फसल होती है, गोभी आपको अंदर से खोखली मिलेगी। यानी कि किसी भी फसल के अंदर यदि खोखलापन आपको देखने को मिल रहा है तो आप बड़े आसानी के साथ समझ सकते हैं कि आपकी फसल के अंदर बोरोन की कमी हो गई है। या फिर यदि पत्तियों का जो आकार है वो धीरे-धीरे सिकड़ता चला जा रहा है, फल और फूल जो हैं उनकी दुर्दशा हो रही है, फल आपको देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे हैं, तो ये सारी जो कमियां होती हैं ये बोरोन की कमी के कारण आती हैं। तो आप अपने खेत के अंदर बिल्कुल भी बोरोन की कमी ना आने दें। अब किसान भाइयों बात करते हैं कि बोरोन आखिरकार मार्केट में कितने प्रकार का आपको देखने को मिल जाएगा, उसके बाद इसके फ़ायदे के बारे में भी बात कर लेंगे। तो बोरोन जो है आपको मार्केट में 20% में भी देखने को मिल जाता है। चिलेटेड बोरोन जो आता है वो किसान भाई आपको 26% में भी देखने को मिल जाएगा। एक आपको मिल जाता है बोरेक्स पाउडर, ये भी किसान भाई आपको मार्केट में देखने को मिल जाता है। तो इस तरीके से आपको मार्केट में लगभग 2 से लेकर 3 तरह का बोरोन जो है आपको देखने को मिल जाता है। अब बात करते हैं कि इसके फ़ायदे, कि इसके क्या-क्या फ़ायदे हमें देखने को मिल सकते हैं। तो पहले फ़ायदे के बारे में बात करें तो यह पत्तियों और शाखाओं को बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। नई-नई पत्तियां बनती हैं, नई-नई शाखाओं का निर्माण करता है, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा। दूसरा किसान भाइयों, आपकी फसल के ऊपर फूलों की संख्या को बढ़ाएगा, फलों की संख्या को बढ़ाएगा। ना ही तो फूलों को गिरने देता है, ना ही फलों को गिरने देता है। इसका उपयोग करने के बाद यदि इसकी कमी आपके खेत के अंदर नहीं है तो फल बहुत ही सुंदर, साफ और स्वच्छ आपको दिखाई देगा, इनकी संख्या बढ़ जाएगी, ये अंदर से बिल्कुल भी खोखले नहीं रहेंगे और जो पत्तियां होंगी वो उनके ऊपर शाइनिंग बहुत अच्छी तरीके से आएगी। आपकी जो फसल होगी वो दूर से देखने में भी बहुत ही सुंदर और साफ आपको नज़र आएगी। तो इस तरीके से आपको पता चल जाता है कि बोरोन की क्या कमी है और बोरोन के क्या फ़ायदे हैं। तो ये मैं आपको बड़ी अच्छी तरीके से समझा चुका हूँ। अब बात करते हैं इसका उपयोग हमें अपनी फसलों के ऊपर कैसे कैसे करना चाहिए, इसकी डोज कितनी लेनी चाहिए और यदि इसकी मात्रा हम अपनी फसल के अंदर ज़्यादा डाल देते हैं तो हमें क्या-क्या नुकसान देखने को मिल सकते हैं। तो नुकसान के बारे में आपको बता दूं, यदि आपने इसकी मात्रा थोड़ी सी भी ज़्यादा डाल दी, मतलब थोड़ी सी मात्रा का मतलब यह है कि यदि आपके खेत को ज़रूरत है 1 किलोग्राम की और आप इसकी 2 किलोग्राम की मात्रा डाल देते हैं तो ज़्यादा मात्रा देने से पत्तियों का किनारा जो है वो लाल पड़ना शुरू हो जाता है, पत्तियां हल्की सफ़ेद धारीदार बन जाती हैं। तो ये दो दिक्कतें आपकी फसल के अंदर आ जाती हैं। तो इसकी मात्रा उतनी ही डालें जितनी मात्रा मैं आपको वीडियो में बताऊं, क्योंकि ये प्रति एकड़ की बिल्कुल सफिशिएंट डोज मैं आपको बता रहा हूं। इससे ऊपर मात्रा किसान भाइयों बिल्कुल भी ना डालें, अन्यथा आपको नुकसान भी देखने को मिल सकता है। डोज की बात करें तो 200 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको इसे लेना होगा और 200 लीटर पानी के अंदर आप इसे मिला करके इसका स्प्रे अपनी फसल के ऊपर कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट इससे आपको देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं इसकी कीमत की कि जो हमारा 200 ग्राम प्रति एकड़ वाला हम मैं आपको बोरोन बता रहा हूँ, इसका खर्चा 300 से लेकर के 400 रुपये प्रति एकड़ तक का आपको देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं बोरेक्स पाउडर। कुछ किसान भाई बोरेक्स पाउडर का उपयोग भी करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। वो अपने खेत के अंदर स्प्रे ना करें, बोरेक्स पाउडर का आप अपने खेत के अंदर उपयोग करें। तो बोरेक्स पाउडर की जो मात्रा आपको लेनी है वो तीन किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप अपने खेत के अंदर इसका उपयोग कर सकते हैं। और इसकी जो कीमत रहती है वो मात्र दो सौ रुपये प्रति एकड़ का खर्चा किसान भाइयों बोरेक्स पाउडर का आपके खेत के अंदर देखने को मिलता है। तो इस तरीके से भी आप बोरोन का जो उपयोग है अपनी फसल के अंदर कर सकते हैं। तो मैंने आपको डोज भी बताई है, इसकी कीमत भी बताई है। और अब मैं साथ साथ आपको बात बता दूं किसान भाइयों, जैसे आपकी गन्ने की फसल है, धान की फसल है, गेहूं की फसल है, तो सभी फसलों में मैं आपको बताना चाहूँगा कि चाहे आप इसकी थोड़ी मात्रा डालें लेकिन इसकी मात्रा ज़रूर डालें, क्योंकि लगभग लगभग इस समय पर सभी किसान भाई जो हैं घोड़ी की खाद का, गोबर की खाद का उपयोग बहुत कम कर रहे हैं। तो हमारी फसलों के अंदर, हमारी मिट्टी के अंदर बोरोन की कमी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो आप यदि बोरोन का उपयोग एक बार भी अपने खेत के अंदर हल्की मात्रा में कर देते हैं तो आपकी पैदावार को ये कम से कम पंद्रह से लेके बीस प्रतिशत तक बढ़ा सकता है। तो बोरोन का उपयोग आप जरूर करें। दूसरा किसान भाइयों, आप अपने खेत के अंदर नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास सभी खाद डालते हैं, सल्फर भी अपने खेत के अंदर डालते हैं, तो इनके साथ साथ बोरोन का डालना भी जरूरी है, क्योंकि ये भी बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। प्रति एकड़ का खर्चा मैंने आपको बताया, यदि आप बोरेक्स पाउडर का उपयोग करते हैं तो मात्र दो सौ रुपये का खर्चा आपका आएगा प्रति एकड़ का, और आपके खेत के अंदर जो बोरोन की कमी है वो बिल्कुल पूरी हो जाएगी। आपकी फसल की जो पैदावार है वो भी बढ़ेगी और फसल पर लगातार चमक भी बनी रहेगी। तो इस तरीके से किसान भाइयों बोरोन के ऊपर ए टू जेड कंप्लीट जानकारी मैं आपको दे चुका हूं। यदि वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें और अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि किसान भाइयों मैं आगे भी और भी शानदार शानदार वीडियो आपके लिए ला करके दे सकूं। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को राम राम जी।